बड़ी आसानी से हम इसे बाहर निकाल के फेंक देते हैं, पर क्या कंपनी एक पेच भी फालतू देती है? यदि नहीं तो ये 300 से लेके 3000 तक के आइटम गाड़ी में लगा के क्यों देती है? इसी पे मेरा वीडियो है, तो आइए जानते हैं इसके फ़ायदे क्या हो सकते हैं और ज़्यादा फोकस रहेगा कि इसको निकाल के फेंक देने से गाड़ी के अंदर क्या-क्या नुकसान हो सकता है, उस पर पूरी डिटेल में बात करते हैं। तो भैया आप सभी को पहले दिल से राम राम। मैं mukesh chandra gond, नोएडा भारत से। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि इसके लगे रहने से फ़ायदा क्या है। सिर्फ thermostat वाल्व जो है ये इंजन को सही टेम्परेचर प्रोवाइड कराता है, जल्दी से टेम्परेचर को प्रोवाइड करा देता है जितना टेम्परेचर चाहिए। मान लो 90 से 100 डिग्री का टेम्परेचर चाहिए ना, तो उतना जल्दी से जल्दी इसको उतने टेम्परेचर तक लेके जाता है और कंटिन्यू उतने के बीच में रखता है, 80 से 90 के बीच में, जिससे इंजन सही परफॉर्मेंस करता है और हर चीज़ सेट होती है और इंजन मस्त चलता है। अब इसके निकाल के फेंक देने से नुकसान क्या-क्या चीज़ हो सकता है ये समझ लीजिए। फर्स्ट में तो इसके निकाल के फेंकने से चार जो है बड़े चार नुकसान हो सकते हैं इससे। पहला नुकसान, इंजन की लाइफ ख़त्म। इंजन का लाइफ का कुछ पता नहीं होता कि कितना दिन चल जाएगा, बीस हज़ार चल जाए, पचास हज़ार चल जाए। सबसे पहले इफेक्ट करता है तो इंजन की लाइफ ख़त्म करता है। अब मान लो किसी आदमी को थोड़ा सा भी सर्द गर्म हो जाता है तो उसका तबीयत देखते होंगे ख़राब हो जाता है। अब सोचो इंजन को 80 से नब्बे से 100 डिग्री टेम्परेचर पे बनाया गया है कि सही परफॉर्मेंस करेगा, उतना टेम्परेचर आता ही नहीं है, या फिर आएगा तो हाई टेम्परेचर हो जाता है। यानी टेम्परेचर इंजन का सही नहीं रहता है, अप डाउन अप डाउन चलता रहता है। और इस टेम्परेचर पे इंजन का इमिशन सिस्टम अच्छा नहीं होगा, कंबर्सन अच्छा नहीं होगा और बार-बार उसको अप डाउन टेम्परेचर झेलना पड़ेगा, जिसकी वजह से इंजन की लाइफ हो जाती है बिल्कुल ख़त्म। ठीक है, कोई भी कंपनी बड़ा कायदे में सोचती है, सब कंपनियां सोच के ये बनाती हैं कि हमारा इंजन का इतना टेम्परेचर ही रहना बहुत ज़रूरी है, निकाल के फेंक देते हैं, उतना टेम्परेचर ही नहीं आता है या फिर ओवर चला जाता है। तो इसलिए कंबर्सन इमिशन सही नहीं हो पाता है, पोल्यूशन ज़्यादा होने लगता है, फिर आपकी गाड़ी में वाइब्रेशन आ जाती है गाड़ी के अंदर, क्योंकि वो कंडीशन नहीं हो पाती है गाड़ी में, धड़धड़ाने स्मूथनेस ये सारा ख़त्म हो जाता है। इसलिए इंजन की लाइफ ख़त्म होने के चांस 100% होते हैं। गर्म इलाके में 30% इफेक्ट करता है, लेकिन यदि आप ठंडे इलाके में हैं कहीं तो 100% इफेक्ट करेगा। तो पहला कारण ये है इंजन की लाइफ का। जो दूसरा मेन कारण है वो होता है, ज़्यादा केसेज में ऐसा देखा है मैंने कि होस पाइप और हेड गैस्केट का बार-बार फटना।
अब ये क्यों फटता है? सपोज करो हमने thermostat वाल्व हटा दिए, निकाल दिए, तो जो thermostat वाल्व का जो जाने का सुराख होता है ना अंदर, कूलेंट जाने का या फिर उधर से फ्लो होने का, वो सुराख बहुत छोटा होता है और हम उसको निकाल के फेंक देते हैं तो जो एल्बो का सुराख है वो काफ़ी बड़ा होता है, इसलिए फ्लो बहुत तेज़ी से जाने लगता है। और ज़्यादा जल्दी से फ्लो जाएगा तो ये होस पाइप और हेड गैस्केट का प्रेशर अनबैलेंस हो जाता है। अनबैलेंस हो जाएगा तो ज़्यादा जब गाड़ी चलती है तो हेड गैस्केट और होस पाइप कोई भी फटने का चांस ज़्यादा रहता है। अनबैलेंस की वजह से उसका जो प्रेशर है ना वो अनलिमिटेड हो जाता है। यदि जितना आप गाड़ी चलाएंगे तो कोई ना कोई पाइप, हेड गैस्केट फटने का पूरा पूरा वो रहेगा, चांस रहेगा। तो इसलिए जिस गाड़ी में thermostat वाल्व नहीं होता है ना उसमें ये प्रॉब्लम आती है, बार बार होस पाइप पे फटती है, हेड गैस्केट बार बार उठते हैं, यही कारण है। ओवरफ्लो होता है, उसका जो फ्लो है ना वो बहुत ज़्यादा करके ओवर हो जाता है, जिसकी वजह से फटने के चांस बढ़ जाते हैं, अंदर बैलेंस नहीं बन पाता है उसका प्रेशर का, ठीक है। और तीसरा जो मुख्य कारण है वो है माइलेज का। जिस गाड़ी में thermostat वाल्व नहीं होता है ना उसमें माइलेज की प्रॉब्लम आती है। और इससे रिलेटेड मेरे पास कमेंट भी भतेरा आ गए, अभी एक आध दो कमेंट आप देख ही लो। हेड गैस्केट कराया माइलेज खत्म हो गया, वाल निकलवा दिया माइलेज खत्म होता है। क्यों होता है? गाड़ी के अंदर एक ईसीयू लगा हुआ है। ईसीयू को कैसे मालूम पड़ेगा कि आपकी गाड़ी रेगिस्तान में खड़ी है या फिर आपकी गाड़ी लद्दाख में खड़ी है? ईसीयू को कैसे मालूम पड़ेगा? ईसीयू क्या करता है, टेम्परेचर सेंसर से बोलता है कि बेटे तू बता दे कि गाड़ी कहाँ खड़ी है। तो टेम्परेचर सेंसर बताता है ईसीयू को कि देखो जी ये रेगिस्तान में खड़ी है जी, इतना टेम्परेचर थर्टी टेम्परेचर है, या फिर ये लद्दाख में खड़ी है, यहाँ माइनस में टेम्परेचर है। तो जो लद्दाख में खड़ी है माइनस में टेम्परेचर है, तो ईसीयू क्या करता है, कस्टमर को स्टार्टिंग में कोई प्रॉब्लम ना आए, इंस्टेंट स्टार्ट हो जाए, उसके लिए ईसीयू फ्यूल को डिलीवरी को बढ़ा देता है। गाड़ी ठंडी है उस टाइम में कस्टमर को दिक्कत ना हो, स्टार्टिंग प्रॉब्लम ना आए, उसके लिए फ्यूल की डिलीवरी को बढ़ा देता है। और कब तक बढ़ाए रखता है? जब तक कि इंजन का टेम्परेचर 80 डिग्री तक नहीं हो जाता है। सोचो, और जब आपने वाल निकाल के फेंक ही दिया तो पहली बात की तो गाड़ी जल्दी से गर्म ही नहीं होगी, लो टेम्परेचर रहेगी। और लो टेम्परेचर रहेगी तो ईसीयू को बार बार ये पता लगता रहेगा कि लग रहा है ये बर्फ़ में ही गाड़ी चल रही है। ईसीयू कस्टमर को कोई दिक्कत ना हो चलाने में, कोई वाइब्रेशन फील ना हो, इसलिए फ्यूल की डिलीवरी को बढ़ाता रहेगा। फ्यूल की डिलीवरी, फ्यूल इंजेक्शन को बढ़ाता रहेगा कंटिन्यू। और सोचो आपकी गाड़ी जब तक गर्म नहीं होगी तब तक फ्यूल की डिलीवरी बढ़ती रहेगी, चलती रहेगी।
ऐसे में माइलेज नहीं दे सकती। तो माइलेज की शिकायत हो तो ज़रूर thermostat वाल्व भी एक बार चेक कराएं कि thermostat वाल्व है कि नहीं है। चेक करने का सिंपल लॉजिक मैं बता देता हूँ आपको। सुबह ठंडी गाड़ी हो, निकल रहे हो ऑफिस, ऑफिस के लिए या किसी काम के लिए निकलो,
रेडिएटर का ढक्कन उस टाइम में खोलो।
गाड़ी स्टार्ट करो, यदि आपको फ्लो दिख रहा है, उसमें फ्लो दिख रहा है रेडिएटर के ढक्कन के अंदर से, तो समझ जाना उसमें है नहीं ये thermostat वाल्व। यदि वो शांत है, पानी एकदम स्ट्रेट रुका हुआ है, तो गाड़ी स्टार्ट करने के बाद से तो रुका हुआ है स्ट्रेट, शांत है पानी कूलेंट, तो वाल है। ये चेक करने का तरीका है, आसानी से चेक कर सकते हो। तो इस ये वजह होती है कि माइलेज भी डाउन हो जाता है, क्योंकि इसी को पता चलता है कि आपकी गाड़ी अभी ठंडी ही है, तो कंबर्सन अच्छा नहीं होगा। कंबर्सन को अच्छा बनाने के लिए फ्यूल की डिलीवरी को ज़्यादा देता रहेगा ताकि कस्टमर को कोई दिक्कत ना आए, तो माइलेज ख़त्म होगा। चौथा, और ये भी काफ़ी मेन पॉइंट है चौथा भी, एसी का परफॉर्मेंस गड़बड़ होता है और सुई का हाई पे जाना या फिर सुई का उठना ही नहीं, ये कंडीशन होती है हाईवे पे। यदि thermostat वाल्व नहीं है और आप हाईवे पे निकल गए गाड़ी को लेके लॉन्ग जर्नी पे, तब ये आपको सामना करना पड़ सकता है। लॉन्ग जर्नी पे जैसे चलोगे, गाड़ी आपकी 50 से 100 किलोमीटर चलेगी, एसी का परफॉर्मेंस बेटर बेकार हो जाएगा। और जब एसी का परफॉर्मेंस बेकार हो जाएगा, क्यों बेकार होगा? क्योंकि जब या तो पहले टेम्परेचर उठेगा नहीं, और जब उठना चालू कर देता है टेम्परेचर बिना thermostat वाल्व वाली गाड़ी में, तो टेम्परेचर डाउन ही नहीं आता है। तो फिर यार thermostat वाल्व लगाया है कि 80 से 100 के बीच में रहे, 80 से 90 के बीच में रहे, या फिर 90 से 100 के बीच में रहे, उसके बीच में रहे। लेकिन वाल जब है ही नहीं तो उसको क्या मालूम कि कितना टेम्परेचर हो रहा है इंजन का, बाहर में जाए वो तो डायरेक्ट चलता रहता है। वो जो मैनेजमेंट करता है thermostat वाल्व वो है ही नहीं तो कौन मैनेजमेंट करेगा। अब कंटिन्यू हाईवे पे गाड़ी चला रहे हो, टेम्परेचर तो पहले उठेगा नहीं है, जब उठ गया तो फिर सुई हाई पे जाने लगती है, सुई हाई पे जाने लगता है और बार बार एसी का ट्रिप मारना, एसी का परफॉर्मेंस ख़राब होना, यही होता है कि जिसमें thermostat वाल्व नहीं होता है ना, देख लेना एसी पे क्या स्थिति होती है। एसी पे एसी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं होता है हाईवे पे, लोकल में देगा, जब तक गाड़ी चिल्ड रहेगी, ठंडी रहेगी, तब तक तो एसी बढ़िया काम करेगा। गाड़ी आपकी जैसे ही ज़्यादा 50 या 100 किलोमीटर चलेगी, एसी काम करना छोड़ देगा या कम काम करेगा, बहुत दिक्कत आती है। तो thermostat वाल्व का एक ज़्यादा मेन रीज़न ये भी होता है। और टेम्परेचर बार बार या तो अप डाउन अप डाउन ऐसे करके होता रहेगा हाईवे पे। गाड़ी आप चलाते होंगे, देखते होंगे टेम्परेचर की सुई एक जगह रुकी रहती है हाफ पे। सोचो वो वाल की देन होती है कि जो हाफ पे रुकी रहती है, थोड़ा सा कम हुआ वाल बंद कर देगा, कनेक्शन को बंद कर देगा, थोड़ा सा हाई हुआ कनेक्शन को खोल देगा, और हाई हुआ पूरा खोल देगा।
और इसमें टेम्परेचर हाई पे, हाईवे पे हाई क्यों जाता है ये मैं बता देता हूँ। वाल नहीं होता है, फ्लो बढ़ जाता है, रेडिएटर के अंदर से जो फ्लो होके गिर रहा है तो वाल रहता है तो स्लोली फ्लो गिरता है, और जब स्लोली फ्लो गिरेगा तो जो एयर आके टकरा रही है उसको, वो एयर को ठंडा कर सकती है। लेकिन वाल नहीं रहेगा, फ्लो तेज़ी से होगा, बहुत जल्दी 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 फ्लो होगा। और जब जल्दी जल्दी फ्लो होगा तो वो एयर जो है वो सामने वाली एयर उसको नहीं टकराएगी, टकराएगी भी लेकिन उसको इफेक्ट नहीं करेगी, इसलिए वो ठंडा हो ही नहीं पाएगा, बहुत तेज़ी से चलने लगता है, ठंडा नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से टेम्परेचर की सुई उठाती है। तो चौथा और एक बड़ा रीज़न ये भी होता है एसी का परफॉर्मेंस और हाईवे पे आपका हाई जाने का। जब हाईवे पे हाई जाएगा तो वही रेडिएटर का होस पाइप फटेगा, हेड गैस्केट। और ज़्यादा केसेज में देखे होंगे ये सब कहानी जो ना हाईवे पे ख़राब होती है। तो thermostat वाल नहीं है तो आप हाईवे पे भी मत निकले, चेक करवा लें, यदि thermostat वाल है तभी ये सब लॉन्ग जर्नी करें। thermostat वाल नहीं है तो आपके लिए घातक हो सकता है। जब भी मैं इंजन करता हूँ, यदि thermostat वाल उसमें नहीं है तो मैं मार्केट से ढूंढ के लगा के तभी कस्टमर को देता हूँ। एक परसेंट मार्केट में नहीं मिला तो गाड़ी मैं पाँच दिन दस दिन खड़ा करके रख लूँगा, पर कस्टमर को दे नहीं सकता बिना thermostat वाल लगाए। मुझे मालूम है thermostat वाल से क्या क्या दिक्कत हो सकती है और क्या क्या दिक्कत आती है। मैं इंजन में इतना पैसे लगा रहा हूँ, एक छोटा सा चार सौ आठ सौ रुपये का आइटम के पीछे पूरा इंजन का नाश करवा लूँ, ऐसा नहीं होता है। और मैं आपको भी कहता हूँ, कभी भी thermostat वाल ना हो, निकाल के फेंकने की बात आए तो मत निकलवा के फेंकवाना, उसको चेक करवाना रीजन कि क्यों नहीं खुल रहा है। नया डलवा लेना, पुराना डलवाना, खुल नहीं रहा है वो प्रॉब्लम है, उसको चेक करवाना मैकेनिक को। और यदि आपको भी जानना है कि कैसे खुलता है तो इसका एक मैंने वीडियो पीछे बनाया हुआ था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसमें समझाया मैंने कि वो सिस्टम काम कैसे करता है और वाल कैसे खुलता है, तो उसको जाके देख सकते हैं। उस वीडियो से तो मेरे को बहुत मोहब्बत मिला है और उसी वीडियो के थ्रू ये वीडियो बनाया जा रहा है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, देख लेना। और मेरे से बात करना बहुत ही आसान है भाई, हर मंगलवार को शाम को पाँच से छः बात कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। और बाकी टाइम तो मिलाएंगे तो not reachable हो जाएगा भाई, उठेगा नहीं फ़ोन। सिर्फ वो फ़ोन मेरे पास मंगलवार को पाँच बजे उठाता हूँ, लेता हूँ, अपने पास एक घंटे के लिए रखता हूँ, फिर फ़ोन को रख देता हूँ साइड में। और व्हाट्सअप का जवाब इसलिए नहीं ज़्यादा लोगों को दे पाता हूँ, पच्चीस से तीस। व्हाट्सअप का मैसेज इस टाइम बाईस तेईस हज़ार के करीब में है, कितना लोगों को दूंगा, नहीं दूंगा। कमेंट का जवाब जरूर देता हूँ, आपका कमेंट, हर एक कमेंट रीड करता हूँ। मेरा लाइक करने का मतलब होता है कि आपका कमेंट पढ़ लिया मैंने, ठीक है। अब जवाब देना ना देना वो नीचे आप चेक कर लो। तो आपने इतना सपोर्ट किया, इतना मोहब्बत दिया इस चैनल को, यदि ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, क्योंकि अगला जो वीडियो होगा आपके काम की होगी। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन, अच्छा लगे तो ये वाला वीडियो को भी हिट कर दीजिए, लाइक कर दीजिएगा, लाइक डिसलाइक कर दिया करो वीडियो को, जज होता है उससे कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। तो ओके थैंक यू भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ओके थैंक यू.